हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम Dr.Gajendra purohit. अगर इस टाइप का कोई भी क्वेश्चन आपका CSIR-NET, GATE और IIT JAM में पूछा जाता है, और ये जो टॉपिक है ये डायगोनलाइजेशन है कि डायगोनलाइजेशन के बहुत सारे कंसेप्ट ऐसे होते हैं जहां पर आपको काउंटर एग्जांपल याद होना चाहिए, तभी आप उस क्वेश्चन को बहुत इजीली कर सकते हैं। तो डायगोनलाइजेशन ऑफ मैट्रिक्स के ऊपर जो काउंटर एग्जांपल है उसको आज मैं आपके सामने डिस्कस करने वाला हूं, तो सुन देखिए। हेलो स्टूडेंट्स, अगर आपको इस टाइप के क्वेश्चन करने में दिक्कत आती है, आप टू से मल्टीप्लाई करते हो, टू से इसको डिवाइड करते हो, तो इसके पीछे का जो कंसेप्ट है वो क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूं। आप CSIR-NET, GATE, IIT JAM exam या एमएससी एंट्रेंस। तो सुन, जो Diagonalizability होती है इसके अंदर सबसे पहला कंसेप्ट होता है कि if every eigen value are distinct then matrix is diagonalizable but converse may not be true. जैसे हमारे पास ये एक मैट्रिक्स है, हम देखते हैं कि यार स्टूडेंट यहां पे हमारे पास जो मैट्रिक्स की आइगन वैल्यू रिपीट कर रही है, डिस्टिंक्ट नहीं है, फिर भी ये डायगोनलाइजेबल होती है। इसी प्रकार से जो नल मैट्रिक्स होती है वो भी हमारे पास डायगोनलाइजेबल होती है, जबकि उसकी सभी आइगन वैल्यू जीरो होती है। इसी टाइप से जो यूनिट मैट्रिक्स होती है उसकी सभी आइगन वैल्यू वन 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 होती है, पर वो भी हमारे पास क्या होती है स्टूडेंट, डायगोनलाइजेबल होती है। तो these are the counter example, right, ये आपको याद होना चाहिए। सो नेक्स्ट बात करते हैं, if A is diagonalizable then A power N is always diagonalizable, है ना। अगर कोई मैट्रिक्स ए डायगोनलाइजेबल है तो उसकी सभी पावर क्या होगी, हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है। पर इसका कन्वर्स ट्रू नहीं है कि अगर हमारे पास ए स्क्वायर डायगोनलाइजेबल है तो ए भी डायगोनलाइजेबल होगा, राइट। जब आप देखेंगे अगर ए मैट्रिक्स हम ये लें जो कि स्ट्रिक्टली अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स, ये एक निलपोटेंट मैट्रिक्स होती है, जब इसका ए स्क्वायर करेंगे तो जीरो आएगा। हम जानते हैं कि यार ये मैट्रिक्स हमारे पास डायगोनलाइजेबल है, पर भैया ये नहीं है ना, non zero nilpotent matrix never diagonalizable, right. तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, इसका काउंटर एग्जांपल आएगा। इसमें इसी टाइप से sum of two diagonalizable matrix may not be diagonalizable. अगर हमारे पास ये डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स है, ये डायगोनलाइजेबल मैट्रिक्स है, तो इनका जो सम होता है वो आप देख रहे हो स्ट्रिक्टली अपर ट्रायंगुलर मैट्रिक्स आ रही है, जो कि डायगोनलाइजेबल नहीं होता है। इसी टाइप से product of two diagonalizable matrix may not be diagonalizable. अगर हमारे पास देखें तो ये मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल है, ये मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल है, पर इसका जो प्रोडक्ट आएगा अगेन वही आ रहा है, सो यार ये डायगोनलाइजेबल नहीं होता है। तो ये ध्यान रखने की जरूरत है, सुन गलती कर जाते हैं। और खास करके जो एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस आते हैं जहां पे एक से ज्यादा ऑप्शन पूछे जाते हैं, वहां पे ऐसे एग्जाम्पल आपको पता होने चाहिए, तभी आप वहां पे ऑप्शन को डिस्कार्ड कर सकते हैं। सो क्वेश्चन देखते हैं, which of the following is true for the diagonalizable matrix. ये बोल रहा है every eigen value are distinct, भाई साहब जरूरी नहीं है, है ना। Every eigen values are same, जरूरी नहीं है, है ना। Can not be zero matrix, भैया हो सकती है, नल मैट्रिक्स भी डायगोनलाइजेबल होती है, गलत है। Idempotent matrix are always diagonalizable, yes it is correct. इसमें आइडेम्पोटेंट मैट्रिक्स हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है, इन्वोल्यूटरी मैट्रिक्स हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है, परमुटेशन मैट्रिक्स हमेशा डायगोनलाइजेबल होती है। अगर कोई भी हमारे पास सिमेट्रिक मैट्रिक्स है तो भाई साहब वो भी डायगोनलाइजेबल होती है। तो हमेशा याद रखिए, डायगोनलाइजेशन पे मैंने काफी अच्छा वीडियो अपलोड कर रखा है यार, आई पे जाके देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा, राइट। आगे बढ़ते हैं। Student, which of the following is true? The sum of two diagonalizable matrix is always diagonalizable. भाई साहब गलत है, है ना, अभी हमने काउंटर एग्जांपल लिया था। The sum of two diagonalizable matrix may not be diagonalizable, है ना, हाँ may not be is the okay, मतलब ये सही है क्योंकि हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है।
The product of two diagonalizable matrix may not be diagonalizable, yes it is correct, है ना। दो अगर हमारे पास मैट्रिक्स डायगोनलाइजेबल है तो उसका प्रोडक्ट जो है वो डायगोनलाइजेबल हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। तो यार ये हमारे पास क्या आएगा, करेक्ट आएगा। तो इस प्रकार से इसको हम यहाँ पे करते हैं। इस टाइप से नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, if A is diagonalizable matrix तो उसकी जो जितनी भी पावर होती है वो सब हमेशा क्या होती है सुन, डायगोनलाइजेबल होती है। तो यार ये भी हमारे पास करेक्ट होगा, ये भी करेक्ट होगा, पर ये बोल रहा है मे नॉट बी और कैन नॉट बी, ये हमारे पास क्या आ जाएगा सुन, गलत आ जाएगा। तो इस प्रकार से इसको बहुत इजीली यहाँ पे कर सकते हैं। सुन ये क्वेश्चन कमेंट बॉक्स के लिए और उसको सॉल्व करके आपको मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है और इसको सॉल्व करने में आपको कितने मिली सेकेंड लगे प्लीज कमेंट करके जरूर बताइए। ऐसी और भी वीडियोस आप देखना चाह रहे हैं तो यार यहाँ जाके पूरी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। अगर आप CSIR-NET और GATE एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आप अपना जनरल एप्टीट्यूड बहुत अच्छा करना चाहते हैं, भाई साहब यहाँ जाके आप देख सकते हो और यहाँ जाके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू, बाय।